हाय स्टूडेंट्स, मैं सोनिया VIDYA GURU से स्टार्ट कर रहे हैं नया सेशन Current Affairs का। जनवरी का फाइनल पार्ट है, ये थर्ड पार्ट है। बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, वीडियो एंड तक देखिएगा। ये सेशन हिंदी मीडियम में है, अगर अच्छा लगेगा लाइक दबाइएगा, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकॉन साथ में आता है, उसे प्रेस करेंगे तो नोटिफिकेशंस आ जाएंगे सभी नए एग्जाम रेलेवेंट वीडियोस के जो हम लोग अपलोड करते हैं। पहले क्वेश्चन से जब देखना स्टार्ट करें तो आपको एक चीज़ बस बता दूं कि अगर आप सिर्फ इंग्लिश मीडियम का सेशन देखने आए थे तो English medium session is also there in the playlist, you can go and check that out. Start करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन किस बारे में है और क्या आने वाला है। टॉपिक वाइज Current Affairs हम पढ़ते हैं तो इंडिया इन फोकस हमारा पहला टॉपिक है जिसमें हम पढ़ रहे हैं ministry of tourism organises Bharat Parv. अब ये ध्यान से देखिए इन चीज़ों को कि अगर हम कह रहे हैं कि ज्ञान पथ पर रेड फोर्ट के पास, तो आप जानते हैं दिल्ली में रेड फोर्ट वाला एरिया ही बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ भी चीज़ अगर वहाँ होती है तो हम सब चीज़ें इंपॉर्टेंट मान के चलेंगे। यहाँ पर हम कह रहे हैं कि मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने ऑर्गेनाइज किया भारत पर्व जनवरी 26 से 31 जनवरी के बीच में। कहाँ पर हम कह रहे हैं तो ये रेड फोर्ट के पास ज्ञान पथ है दिल्ली में, वहां पर मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने ऑर्गेनाइज किया। ऐसे क्वेश्चन में आपसे वो पूछेगा कि कौन है, किसने इसे ऑर्गेनाइज किया, या फिर मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने ज्ञान पथ पे हाल फिलहाल क्या ऑर्गेनाइज किया था। तो ये सारा आपको याद होना चाहिए कि भारत पर्व है, रेड फोर्ट के पास ज्ञान पथ पर ऑर्गेनाइज किया गया, इसे 26 से 31 जनवरी के बीच में इसे मनाया गया और ये मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म का इनिशिएटिव था। India International Science Festival, India International Science Festival 2022 वाला भोपाल में ऑर्गेनाइज कराया गया। हम 2023 में हैं, जनवरी 2023 के ही Current Affairs पढ़ रहे हैं, लेकिन समझिए कुछ क्वेश्चंस होते हैं जो इंपॉर्टेंट होते हैं किसी भी पर्सपेक्टिव से, तो बहुत आगे नहीं पहुंचे हैं हम। वो ऑर्गेनाइज जो करा रहे हैं 2022 वाला है, ये करके याद करिए जनवरी 2023 के Current Affairs में। थीम इसका क्या है इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल का? Marching towards Amrit Kaal, marching towards Amrit Kaal with science technology and innovation. तो देखिए अमृत काल में मार्च कर रहे हैं, ऐसे याद करिए, जिसमें हम साइंस की, टेक्नोलॉजी की और इनोवेशन की बात करेंगे। इससे आपको थीम याद हो जाएगा इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल का, इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल का। अब ये क्या है? ये ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है, भार ओएस। तो हमने क्या कहा, इंडिजिनस मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम है, आईआईटी मद्रास ने इसे बनाया है, आपको ये याद रखना है।
हम कह रहे हैं ये भारत ही होगा, ऑब्वियसली बात है, तो भारत का ही ऑपरेटिंग सिस्टम, इसीलिए इंडिजिनस है, खुद का बनाया हुआ मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम है। आईआईटी मद्रास ने इसे डेवलप किया है। India to supply diesel via Friendship pipeline. देखिए फ्रेंडशिप पाइपलाइन बांग्लादेश को दे रहे हैं, पाइपलाइन से डीजल जो है सप्लाई करेंगे, इंडिया करेगा फ्रेंडशिप पाइपलाइन से बांग्लादेश को डीजल सप्लाई। अब ये पूछा जाए कि कहाँ से, तो हम कह रहे हैं from Numaligarh refinery in Siliguri, India to Parbatipur in Bangladesh. देखिए नुमालीगढ़ जो है वो हम कह रहे हैं सिलीगुड़ी में, तो सिलीगुड़ी की बात हम कर रहे हैं, हम इंडिया की बात कर रहे हैं ना, तो इंडिया से बांग्लादेश पाइपलाइन जाएगी, तो बांग्लादेश में पार्वतीपुर तक, नुमालीगढ़ से शुरू होकर के बांग्लादेश के पार्वतीपुर तक ये लाइन, सप्लाई लाइन जाएगी। India to supply diesel Friendship pipeline है जिससे डीजल सप्लाई करेगा इंडिया बांग्लादेश को। क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे कि पाइपलाइन कहाँ से कहाँ तक है, तो क्वेश्चन याद करिएगा। चाहे आईआईटी मद्रास का अपना जनरेट किया हुआ, मतलब अपना डेवलप किया हुआ ऑपरेटिंग सिस्टम हो भार ओएस, या फिर नुमालीगढ़ से पार्वतीपुर की डीजल की पाइपलाइन बांग्लादेश की इंडिया की तरफ से, या फिर India international science festival Bhopal में, याद रखिए सारे क्वेश्चंस एग्जाम में आने वाले हैं, आप जानते हैं, इसीलिए पहला पेज है क्योंकि ये सुप्रीमली इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए क्या आएगा। स्टेट न्यूज में स्टेट्स की बात करेंगे, क्या क्या स्टेट्स में ऐसा हुआ जो हमारे लिए सबके लिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर ओल्ड पेंशन स्कीम जो है वापस की गई है, ठीक है, आप जानते हैं पेंशन स्कीम के ऊपर बहुत बवाल हो रहा था, तो पेंशन स्कीम किन किन स्टेट्स ने वापस लगा दी है, तो राजस्थान, छत्तीसगढ़, हिमाचल प्रदेश तो है ही है, और ये कांग्रेस रूल्ड स्टेट्स हैं, ये आप जानते हैं। पंजाब भी पहले था कांग्रेस रूल्ड स्टेट, बट पंजाब में भी आपको ऐड करना पड़ेगा कि ओल्ड पेंशन स्कीम जो है हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, पंजाब और छत्तीसगढ़ में वापस, मतलब पुरानी वाली पेंशन स्कीम लगा दी गई है, क्योंकि ये कोई भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय है वो जानता है पेंशन इंपॉर्टेंट है उसके लिए, तो पेंशन वो चाहता है। तो ओल्ड पेंशन स्कीम जिस तरह की थी सारे उससे खुश थे, तो वही वाली पेंशन स्कीम इन स्टेट्स ने लगा दी है। First state to launch blindness control policy in Rajasthan. First state to launch blindness control policy in Rajasthan. तो कुछ भी फर्स्ट होता है अपनी तरह का वो इम्पॉर्टेंट होता है, आप जानते हैं कोई इनिशिएटिव ले रहा है स्टेट, कुछ कर रहा है नया, तो उसे याद रखिए। India's first green energy state, हिमाचल प्रदेश 2025 तक बन जाएगा, ये इनका कहना है कि हिमाचल प्रदेश को हम पहली ग्रीन एनर्जी स्टेट इंडिया की बना देंगे। तो टाइमलाइन भी याद रखनी पड़ती है, सिर्फ स्टेट से नहीं चलेगा। First district to digitize tribals documents. देखिए केरला बहुत एडवांस काम करता रहता है, ये वायनाड केरला की बात हो रही है वैसे अगर आपको बताऊं तो, क्योंकि हमने क्वेश्चन में ही लिखा है कि पहला ऐसा कौन सा डिस्ट्रिक्ट है, ट्राइबल्स रहते हैं हम जानते हैं, लेकिन ट्राइबल्स का जो डेटा है वो डिजिटाइज नहीं किया हुआ है। तो कह रहे हैं कि फर्स्ट डिस्ट्रिक्ट ऐसा बन जाएगा जो ट्राइबल्स का डॉक्यूमेंट्स का डेटा जो है वो पूरा डिजिटाइज कर देगा, वो वायनाड केरला बन जाएगा। ठीक है, इंडिया का फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन लिटरेट, इंडिया का फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन लिटरेट डिस्ट्रिक्ट कौन सा? कोलम केरला, ये भी याद रखिए। तो इंडिया का पहला कॉन्स्टिट्यूशन लिटरेट डिस्ट्रिक्ट जो है वो कोलम है, बन गया है, केरला में है कोलम। तो सारे के सारे देखिए, सबको कॉन्स्टिट्यूशन जानना चाहिए, तो कॉन्स्टिट्यूशन लिटरेट पूरा डिस्ट्रिक्ट जो है वो कोलम बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अब जनवरी के इंपॉर्टेंट डेज हैं और डेट्स हैं। जनवरी में इंपॉर्टेंट डेज में देखिए, fifth international day of education on twenty fourth of January dedicated to women and girls of Afghanistan. ठीक है, पांचवा इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन, पांचवा international day of education on twenty fourth January, मतलब 24 जनवरी को पांचवें नंबर का, पांचवी बार मनाया गया इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन। किसको डेडिकेट करते हैं ये? Women and girls of Afghanistan. Theme क्या है इसका? To invest in people, prioritise education. ऐसी चीज इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखनी पड़ेगी। तो प्रायोरिटाइज क्या करना है? एजुकेशन को इन्वेस्ट किसमें करना है? पीपल में। ऐसे करके याद करिए, हो जाएगा। Startup India innovation week tenth to sixteenth January 2023। Startup India innovation week, startup India innovation week तो 10 से 16 जनवरी को मनाया गया। Ministry of commerce and industry का इनिशिएटिव था। नेशनल गर्ल चाइल्ड डे 24 जनवरी को, नेशनल गर्ल चाइल्ड डे 24 जनवरी को 2008 में इसे स्टार्ट किया गया था। नेशनल गर्ल चाइल्ड डे को, नेशनल गर्ल चाइल्ड डे को पहली बार, पहला जो था वो 2008 में था। आपको ऐसे याद करके करना है कि इस बार 24 जनवरी को नेशनल गर्ल चाइल्ड डे मनाया गया। अब है पराक्रम दिवस। पराक्रम दिवस जो है 23 जनवरी को मनाया जाता है। तो आपको बता दूं जो पराक्रम दिवस है वो नेताजी सुभाष चंद्र बोस की बर्थ एनिवर्सरी होती है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की बर्थ एनिवर्सरी होती है।
126वीं बर्थ एनिवर्सरी थी नेताजी की इस बार वाली। तो 23 जनवरी को नेताजी सुभाष चंद्र बोस का आपसे बर्थ एनिवर्सरी पूछ लिया गया, तो शायद हो सकता है आप ना बताएं और आप सोचें कि क्वेश्चन कैसा है। तो आपको बता दूं ये इसी कारण से, क्योंकि पराक्रम दिवस आया होगा 23 जनवरी को, इसीलिए आपसे बर्थ एनिवर्सरी पूछी जा रही होगी। 126वीं थी नेताजी की बर्थ एनिवर्सरी। तो इंपॉर्टेंट डेज से आगे बढ़ के डिफेंस न्यूज़ पे आ जाते हैं। डिफेंस न्यूज़ में नेवी कमीशंस, फिफ्थ कलवारी या फिर स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन। देखिए स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन है, सबमरीन हिंदी में पनडुब्बी होता है, तो हम कह रहे हैं कि स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन, जैसे अगर पहली वाली है उसके नाम पे भी उसको बुला लिया जाता है, तो पहली वाली थी आईएनएस कलवारी, तो कलवारी के नाम पे कलवारी क्लास सबमरीन या फिर स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन ऐसा बोला जाता है। हम कह रहे हैं नेवी ने कमीशन किया है पांचवें नंबर की वागीर, बहुत बार आपको ये पढ़ाया भी जा चुका है, आपको याद रहना भी चाहिए। तो स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन में पहली वाली कलवारी थी, इसीलिए पहली वाली के नाम पे कलवारी क्लास सबमरीन बोल देते हैं। तो कलवारी पांचवें नंबर की हम कह रहे हैं सबमरीन जो है वो आईएनएस वागीर लॉन्च हो गई है। तो हम क्या कह रहे हैं, कमीशन कर दिया है इसे नेवी ने। तो फिफ्थ आईएनएस वागीर <clears throat> navy ने कमीशन किया है इस कैटेगरी में, और ये Mazagon dock dock ship builders limited ने बनाया। छठे नंबर की जो कलवारी क्लास सबमरीन होगी वो वागशीर होगी जो आने वाली है। हमें यहाँ तक पता है कि ये इंट्रोड्यूस करी जाएंगी, ये बनाई जा रही हैं, ये जल्दी से कमीशन कर दी जाएंगी नेवी में। तो छठे नंबर की आईएनएस वागशीर है, पूछ लिया जाए तो याद रखिएगा। एक्सरसाइज साइक्लोन वन है, डिफेंस न्यूज़ हमारा टाइटल था, इसीलिए हम एक्सरसाइज और नेवी में आने वाली कुछ कुछ नई चीज़ें उनके बारे में पढ़ रहे हैं। एक्सरसाइज साइक्लोन वन है, फर्स्ट एडिशन है इसका, between armies of India and Egypt. तो साइक्लोन वन, एक्सरसाइज साइक्लोन वन पहली बार हो रही है, किसके बीच में है? इंडिया और इजिप्ट के बीच में है, जैसलमेर राजस्थान में हुई। Exercise operations alert, exercise operations alert by BSF along Indo Pak border. तो इंडो पाक बॉर्डर वाला जो पार्ट है, हम कह रहे हैं कच्छ, गुजरात और बाड़मेर राजस्थान में, तो exercise operation alert BSF by BSF along Indo Pak border conduct किया गया। तो हम यहाँ पर बीएसएफ की बात करें, एक चीज़ वो याद रखिए, एक्सरसाइज का नाम ऑपरेशंस अलर्ट है, इंडो पाक बॉर्डर के आसपास का एरिया है, तो स्पेसिफाई करना हो अगर एरिया कौन सा वाला, तो कच्छ, गुजरात और बाड़मेर राजस्थान वाला इलाका है जहां पर ये ऑपरेशन अलर्ट किया गया। एम्फेक्स की बात करें तो एम्फेक्स में एम्फी छुपा है, तो लैंड की भी बात करने लगे और पानी की भी बात करने लगे। एम्फीबियंस को याद करिए, तो हम कह रहे हैं एम्फेक्स जो है वो ट्राई सर्विसेज है, ट्राई सर्विसेज तीन सर्विसेज वाला। एम्फीबियस एक्सरसाइज 2023 Held at Kakinada, Andhra Pradesh. दोबारा सुनिए, ट्राई तीन है, थ्री सर्विसेज वाला आर्म्ड फोर्सेस की बात हो रही है यहाँ पे। एम्फेक्स की का नाम है इस एक्सरसाइज का, एम्फेक्स एक्सरसाइज है ना, देखिए। तो हम यहाँ पर कहना क्या चाह रहे हैं, एम्फीबियस एक्सरसाइज है, इसका मतलब कैसी एक्सरसाइज है, लैंड पे भी है और वाटर में भी है। 2023 वाली इस एम्फेक्स एक्सरसाइज को हम कह रहे हैं काकीनाडा आंध्र प्रदेश में कंडक्ट कराया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए, अब थोड़ा सा ब्रेक ले लीजिए। वो बच्चे जो बैंकिंग की तैयारी नहीं कर रहे हैं, बैंकिंग वाले ये सारा ही पूरा का पूरा वीडियो देखेंगे तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आप जानते हैं, कुछ भी छोड़ नहीं सकते हैं। हम लोग ऑनलाइन लाइव क्लासेस भी देते हैं, वीडियो कोर्स भी देते हैं, और अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं नंबर्स दिए गए हैं नीचे। अगर आप सिर्फ नोट्स चाहते हैं तो हम लोग PDF भी प्रोवाइड कराते हैं पूरे साल के लिए बहुत नॉमिनल चार्ज पे। वेबसाइट पे जाकर के आप ले सकते हैं। और अगर आप कुछ हेल्प चाहते हैं तो कॉल करिए दिए हुए नंबर्स पे और ज्वाइन करिए, हम पूरी हेल्प करेंगे आपकी एग्जाम पास करने में। बैंकिंग एंड फाइनेंस में वापस आते हैं। पहला क्वेश्चन है, first public sector bank to offer credit card. FD पे क्रेडिट कार्ड देना थोड़ा आपको सुनने में अलग लगेगा ना, तो पब्लिक सेक्टर बैंक ऐसा करता हुआ और अलग लगेगा। तो पीएनबी कर रहा है ऐसा कि अगर एफडी है, हम कह रहे हैं पीएनबी कर रहा है, एफडी है, तो पब्लिक सेक्टर बैंक ऐसा पंजाब नेशनल बैंक बन गया है जो क्रेडिट कार्ड एफडी पे ऑफर करेगा। <clears throat> Minimum sum assured in LIC's new savings life insurance plan Jeevan Azad दो लाख और मैक्सिमम फाइव लाख हो सकता है। दोबारा सुनिए, मिनिमम सम अश्योर्ड जितना मिलेगा ही मिलेगा। हम कह रहे हैं क्या एलआईसी के नए सेविंग लाइफ इंश्योरेंस प्लान में जीवन आज़ाद इसका नाम है, मिनिमम सम अश्योर्ड इसमें दो लाख है, लेकिन मैक्सिमम सम अश्योर्ड इसमें सिर्फ पाँच लाख है। किसकी बात कर रहे हैं हम लोग? जीवन आज़ाद की बात कर रहे हैं। ये एलआईसी का लाइफ इंश्योरेंस प्लान है नया। नेक्स्ट में देखिए, मल्टी ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड है। मल्टी ब्रांडेड वही आप ये समझ लीजिए कि इंडसइंड बैंक, देखिए बैंक तो होगा ना तभी तो क्रेडिट कार्ड होगा, तो बैंक का इन्वॉल्वमेंट है, लेकिन हम कह रहे हैं कि किस तरह का मल्टी ब्रांडेड है, कतर एयरवेज और ब्रिटिश एयरवेज का, साथ में इंडसइंड बैंक इसे दे रहा है। तो मल्टी ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड है Qatar Airways and British Airways का, इंडसइंड बैंक इसे ऑफर कर रहा है। Canara bank selling stake in commercial Indo bank LLC. तो ये लिमिटेड लायबिलिटी कंपनी होती है। एलएलसी क्या होती है? लिमिटेड लायबिलिटी कंपनी होती है। कैनरा बैंक अपना स्टेक जो है वो बेच रहा है, मतलब selling stake in commercial Indo bank LLC, its Russian joint venture to other partner SBI. देख लीजिए यहां पर किसको क्या बेच रहा है ये आपको देखना है। तो Canara Bank selling stake in Commercial Indo Bank LLC, its Russian joint venture. ये, ये जिसका रश-, रशियन जॉइंट वेंचर है, हम कह रहे हैं किस अदर पार्टनर को, एसबीआई को। Incentive scheme for RuPay debit cards, incentive scheme for RuPay debit cards and low value BHIM UPI payment. दोबारा सुनिए, incentive scheme for RuPay debit cards and low value BHIM UPI payments <clears throat> worth 2600 crore. Incentive scheme है RuPay debit card and low value BHIM UPI payment जो है twenty six thousand, 2600 करोड़ जो है, ये इंसेंटिव स्कीम किसके लिए, ये कह रहे हैं हम debit card, RuPay debit card के लिए अपना डेबिट कार्ड प्रमोट करना है, तो इसीलिए रुपे डेबिट कार्ड के लिए इंसेंटिव स्कीम 2600 करोड़। तो लो वैल्यू भीम यूपीआई पेमेंट्स के लिए, दोनों के लिए इतना वर्थ है इसका। नेक्स्ट में देखिए क्या आ रहा है। अब यहाँ से सारे ज्वाइन कर सकते हैं, क्वेश्चन गवर्नमेंट स्कीम्स में हैं जो बहुत बोरिंग लगते हैं लेकिन एग्जाम में आ जाते हैं। वीडियो अगर आप देख रहे हैं अभी तक तो लाइक नहीं दबाया तो दबा दीजिए, शायद मैं भी मोटिवेट हूँ कि आपके लिए और अच्छे से अच्छे क्वेश्चन ले आऊँ। ईपीसीजी जो है ये स्कीम है एक्चुअल में obligations relaxed for health care, hotel, education sectors for 2021, 21, 22। अच्छा, अब ये देखिए जो ईपीसीजी है वो है export promotion capital goods, export promotion capital goods scheme है ये एक्चुअल में। तो scheme obligations relaxed for health care, ये scheme obligations relaxed for health care, hotel, education sectors के लिए। तो किसी तरह का अगर कुछ रिलैक्सेशन प्रोवाइड कराया जा रहा है तो उसका आपको समय टर्म बताया जा रहा है कि कहाँ तक, किस पीरियड तक के लिए रिलैक्सेशन मिला है। तो कह रहे हैं हेल्थ केयर को, होटल को, एजुकेशन सेक्टर को 2021 एंड 21-22 के लिए ये स्कीम का ऑब्लिगेशन रिलैक्स्ड, ये आपको देगा, पता, पता लगाएंगे आप इससे कि किस समय तक के लिए रिलैक्सेशन दिया गया है। एक है मार्ग। अब ये मार्ग जो है ये ministry of commerce and industry का स्टार्टअप मेंटरशिप प्लेटफॉर्म है। दोबारा सुनिए, मार्ग क्या है? Ministry of commerce and industry का स्टार्टअप मेंटरशिप प्लेटफॉर्म है ये। और अगर आप मार्ग की फुल फॉर्म जानना चाहें तो mentorship advisory assistance resilience and growth है। फुल फॉर्म याद करनी पड़ती है, एग्जाम में आ जाती है, थोड़ी मुश्किल लगेगी, 3-4 बार बोलेंगे याद हो जाएगा। सुनिए, mentorship, advisory, assistance, resilience and growth, तो सब वर्ड्स अलग-अलग हैं, सबको याद कर लीजिए ऐसे ही करके। तो startup mentorship programme platform <clears throat> commerce and industry ministry का मार्ग। मॉन्यूमेंट मित्र, scheme transferred from Ministry of Tourism to Ministry of Culture. दोबारा सुनिए, मॉन्यूमेंट मित्र स्कीम है, मॉन्यूमेंट मित्र स्कीम है जिसे ट्रांसफर कर दिया गया है, मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के पास थी ये स्कीम पहले, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर को। तो ऐसी बात आप थोड़ा कम सुनते हैं, मुझे लगता है कि किसी ने स्टार्ट किया है तो वो उसको मेंटेन करता है, लेकिन मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म से मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर को, टूरिज्म से कल्चर पे शिफ्ट इसलिए किया हुआ क्योंकि वो मॉन्यूमेंट मित्र है, तो मॉन्यूमेंट है इसीलिए कल्चर है, ऐसे करके रिलेट कर लीजिएगा। एस्पिरेशनल ब्लॉक्स प्रोग्राम है for essential government services to cover 500। Aspirational blocks programme for essential government services to cover 500, तो 500 को कवर किया जाएगा एसेंशियल गवर्नमेंट सर्विसेज के लिए एस्पिरेशनल ब्लॉक्स प्रोग्राम के तहत गवर्नमेंट स्कीम से। अब देखिए, अब हम जा रहे हैं अवार्ड्स एंड प्राइजेस के ऊपर। तो अवार्ड्स एंड प्राइजेस में टैबलोज आपको दिखे होंगे, ठीक है, झांकियां आपको दिखी होंगी, जो टैबलोज आपको पता है छब्बीस जनवरी पे जो निकाला जाता है। तो हम कह रहे हैं बेस्ट टैबलो अवार्ड है, बेस्ट टैबलो अवार्ड है स्टेट्स और यूटी में सबसे अच्छा माना गया, किसको नंबर वन रैंक दिया गया, तो वो उत्तराखंड का टैबलो था। ये मानस खंड है, मानस खंड मतलब एक मंदिर भी है, जगह भी है, कुमाऊं डिस्ट्रिक्ट अगर आप जानते हो तो। तो उत्तराखंड में हम कह रहे हैं उत्तराखंड में मानस खंड के नाम से टेम्पल भी है, मंदिर भी है। तो वही मंदिर जो है देख लीजिए आप, उत्तराखंड वाला एक ऐसा टैबलो, ऐसी झांकी बनाई गई जो इतनी अच्छी, इतनी पसंद आई कि वो नंबर वन रखी गई। तो हम रिपब्लिक डे परेड को रेफर करते हुए पहले नंबर का उत्तराखंड मानसखंड, अगर आपसे ये पूछा जाए कि उनका टैबलो, उनका झांकी किस बारे में था, वो आप याद रखेंगे। दूसरे नंबर का महाराष्ट्र का, ये भी शक्तिपीठ वाला ही है, तो साढ़े तीन शक्तिपीठ है एंड नारी शक्ति, तो नारी शक्ति और शक्तिपीठ वाला ही महाराष्ट्र का टैबलो। तीसरे नंबर पे यूपी का अयोध्या दीपोत्सव वाला, तीसरे नंबर पे यूपी का अयोध्या दीपोत्सव वाला दीप उत्सव। बेस्ट टैबलो मिनिस्ट्री और डिपार्टमेंट में मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स का, जो एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल्स को दिखा रहा था, एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल्स को दिखा रहा था। हमने बजट में भी बात की थी कि एकलव्य, अगर आप बात करें एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल्स, तो इनको भी कुछ एलोकेशन होता है, तो वही एकलव्य जो स्कूल्स हैं उन्हीं की बात कर रही हूँ कि मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स का टैबलो बेस्ट टैबलो था मिनिस्ट्री और डिपार्टमेंट वाले सेगमेंट में बेस्ट मार्चिंग कंटिंजेंट जो है, बेस्ट मार्चिंग कंटिंजेंट जो है वो तीनों सर्विसेज में से किसी में को दिया जाता है। तो पंजाब, देखिए among three services Punjab regiment centre contingent जो है सर्विसेज में बेस्ट मार्चिंग कंटिंजेंट माना गया। Best marching contingent among auxiliary forces, जिसमें सीएपीएफ की जैसे कि मैं बात कर रही हूं, उनमें से सीआरपीएफ मार्चिंग कंटिंजेंट जो है, सीएफ सीआरपीएफ मार्चिंग कंटिंजेंट जो है वो बेस्ट मार्चिंग कंटिंजेंट माना गया। देखिए टैबलोज में कैटेगरी है, ट्राइबल वाली है, तो अगर हमने यहाँ पर कही है कि मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स है तो वो मिनिस्ट्री ऑफ और डिपार्टमेंट्स वाली है, स्टेट्स और यूटीज वाली अलग विनर है उसके। अगर हम बात करें मार्चिंग कंटिंजेंट तो उसमें भी दो कैटेगरीज हैं, पहला तीन सर्विसेज वाला मार्चिंग कंटिंजेंट और नेक्स्ट जो था वो सीएपीएफ जैसा या फिर ऑक्सिलरी ऑक्सिलरी फोर्सेस वाला मार्चिंग कंटिंजेंट। तो याद रखिए उत्तराखंड मानसखंड वाला पहले नंबर का बेस्ट टैबलो स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज में से, ministry of tribal affairs Eklavya model school को दिखाता हुआ बेस्ट टैबलो मिनिस्ट्री और डिपार्टमेंट वाली कैटेगरी में से, मार्चिंग कंटिंजेंट तीन सर्विसेज में से पंजाब रेजिमेंट और best marching contingent among auxiliary forces CRPF marching contingent. Next question देखिए क्या है, स्पोर्ट्स न्यूज है। तो स्पोर्ट्स न्यूज में अभी क्या हुआ था हाल फिलहाल, ऑस्ट्रेलियन ओपन <clears throat> किसने जीता सिंगल्स, किसने जीता डबल्स, उसकी बात करेंगे। यहां पर स्टार्ट कर रहे हैं मेन सिंगल से, ठीक है। तो मेन सिंगल्स में नोवाक जोकोविक जीत गए। एक्चुअल में नोवाक जोकोविक जो है दसवीं बार, मतलब दसवां ऑस्ट्रेलियन ओपन दसवीं बार जीत गए, तो बड़ी बात हो गई। सर्बिया के हैं नोवाक जोकोविक, इन्होंने स्टीफानो सित्सिपास को हराया, ग्रीस के हैं ये। स्टीफानो सित्सिपास जो हैं वो ग्रीस के हैं। नोवाक जोकोविक ने स्टीफानोस को हरा करके मेन सिंगल्स का टाइटल जीत लिया। अब आते हैं जोकोविक के बारे में थोड़ी सी बात करते हैं कि दसवीं बार ऑस्ट्रेलियन ओपन तो जीता, लेकिन 22 ग्रैंड स्लैम जीत चुके हैं इन टोटल। तो ग्रैंड स्लैम जो होते हैं आप जानते हैं 22 बार जीतना, अब आप कितने सारे ओपन होंगे, तो ऑस्ट्रेलियन ओपन जो है अभी दसवीं बार जीता है, लेकिन 22 ग्रैंड स्लैम जीत चुके हैं जोकोविक ने। <clears throat> नडाल की बात करें, यहाँ पर हम रफाल नडाल की बात हम कर रहे थे, तो रफाल नडाल जो हैं वो 22 ग्रैंड स्लैम वो भी जीत चुके हैं, ये मैं आपको पहले बता चुकी हूँ पुराने वीडियोस में। यहाँ पर बराबरी वाला हाल चल रहा है, तो 22 ग्रैंड स्लैम जोकोविक और 22 grand slam Nadal. Women singles में अरायना <clears throat> साबलेंका, देखिए, ऐसा होता नहीं है कि कोई न्यूट्रल खेले, कि कोई स्टेटलेस खेले, कि मतलब वैसे वो बेलारूस की हैं, वो आप जानते हैं तो अच्छी बात है, तो लेकिन मैं आपको बता दूं न्यूट्रल खेलते हुए आपको दिखेंगे नहीं। ये इसीलिए मैं बता रही हूँ क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि पहली ग्रैंड स्लैम विनर जो न्यूट्रल प्लेयर रही, स्टेटलेस प्लेयर रही ग्रैंड स्लैम में, उन्होंने ग्रैंड स्लैम जीत लिया, बड़ी बात है ना। तो विमेन सिंगल्स में अरायना साबलेंका है जो न्यूट्रल स्टेटलेस खेल रही थी, डिफीट किया उन्होंने एलिना रायबकीना को। <clears throat> उन्होंने हराया एलिना रायबकीना को। वो कजाकिस कजाकिस्तान की है, नीचे पॉइंट में लिखा भी है, देख लीजिए कि Aryna's first grand slam win, first neutral player stateless to win a grand slam. तो ये याद रखना पड़ेगा, ये क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है, साबलेंका हो या जोकोविक हो, क्योंकि जोकोविक दसवीं बार ऑस्ट्रेलियन ओपन जीत रहे हैं। स्पोर्ट्स न्यूज़ में मेंस डबल्स को कंटिन्यू करेंगे, ऑस्ट्रेलियन ओपन चल रहा है, बात कर रहे हैं मेंस डबल्स में रिंकी हिजिकाटा और जेसन कुबलर की। तो रिंकी और जेसन ने मेंस डबल्स जीता है। देखिए मेंस डबल्स भी होगा, विमेंस डबल्स भी होगा और मिक्स डबल्स भी होगा ना, तो विनर इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वाले। मेंस डबल्स में रिंकी और जेसन, विमेंस में वही बारबरो बारबोरा क्रेजिकोवा और कैटरीना सिनियाकोवा, बारबोरा क्रेजिकोवा और कैटरीना सिनियाकोवा, ये रहे विनर्स। मिक्स डबल्स में लुइसा स्टेफनी और रफाल माटोस, मिक्स डबल्स में लुइसा और रफाल, लुइसा और रफाल। इंडिया ने जीता आईसीसी विमेंस अंडर 19। अब कंफ्यूजन ये होगी, आपको ये समझ में नहीं आएगा कि साउथ अफ्रीका को हराया या इंग्लैंड को हराया। तो साउथ अफ्रीका में, मतलब साउथ अफ्रीका तो वेन्यू था, साउथ अफ्रीका वेन्यू था जहां पर पहला, पहल, मतलब हम ये कहना चाह रहे हैं कि आईसीसी का women's under 19 T twenty world cup हो रहा था, ठीक है, women's under 19 T twenty world cup हो रहा था जहां पर इंडिया ने इंग्लैंड को हराया है, जहां पर इंडिया ने इंग्लैंड को हराया है। तो India wins first ICC women's under 19 T twenty world cup. T twenty भी याद करना पड़ेगा, अंडर 19 भी याद करना पड़ेगा, विमेंस है तो भी याद करना पड़ेगा। आईसीसी ने ऑर्गेनाइज कराया इसीलिए इवेंट बड़ा मानना चाहिए आपको। तो इंडिया ने जीत लिया इंग्लैंड को हरा के। हो कहाँ रहा था? साउथ अफ्रीका में। Germany wins hockey world cup 2023, पंद्रहवां एडिशन था ये, बीटिंग बेल्जियम। जर्मनी ने जीता, बेल्जियम को हरा दिया। रनर अप्स इंपॉर्टेंट होते हैं। हॉकी वर्ल्ड कप 2023 वाला पंद्रहवीं बार हो रहा था, पंद्रहवां एडिशन था, तो जर्मनी ने जिसमें बेल्जियम को हराया। इतनी लास्ट वाली न्यूज़ इतनी अनइम्पॉर्टेंट लगती हुई भी एग्जाम में आ जाएगी और बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगी। जर्मनी ने बेल्जियम को हराया हॉकी वर्ल्ड कप 2023 में, जो पंद्रहवें नंबर का था, ये याद रखिएगा, क्वेश्चन आ सकता है।
यहाँ पर हम लोग रैप अप कर रहे हैं। अगर आपको समझ में आया होगा तो लाइक का बटन दबा दीजिएगा, नहीं समझ में आया है तो इंग्लिश वाला वीडियो देख सकते हैं या इसी वीडियो को दोबारा देख सकते हैं। Thank you so much for watching.